नमस्कार मैं आपका भगवंध मान दोस्तों जब भी पंजाब का ख्याल मन में आता है तो लेहराती फसलें, नाचते जूमते लोग, शूरवीरों, योदाओं की गुर्बानी की कताएं और गुर्बानी, सरवत का भला मांगने वाली गुरुईं की गुर्बानी मन में आते है और पंजाब ने हमेशा देश को लीड किया है पंजाब ने किसी भी संकट के मौके देश को नेतरत दिया है चाहे वो आजादी का अंदोलन हो चाहे आजादी के बाद हरे इंकलाब के रूप में ग्रीन रेवलूशन के रूप में अन्ने के मामले में अनाज के मामले में देशकुवातन निर्भर करने का एक टास्क हो तो पंजाब ने हमेशा लीड किया है और पंजाब के लोग हसने खेलने के लिए खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के अपसी भाईचारे पंजाब के लोगों की अमन शानती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले तो पंजाबी किसी भी हालत में ये बरदाश्ट नहीं कर दे इतिहास गवा है जिसने भी पंजाब के शोशल भाईचारक सांज को जिसने भी पंजाब की आमन शांती को तोड़नी की रत्ती भर भी कोशिश की तो पंजाबियों ने उसका मूँ तोड़मा जवाब दिया आज मैं आपके सामने बैठा हूँ पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे नफर्तवरी स्पीच दे रहे थे कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे तो उन पर कारवाई की गई है और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं और उनको सक्ष सक्ष सजा दी जाएगी क्योंकि आमादमी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमानधार पार्टी है पंजाब का अमन्चैन और देश की तरक्की हमारी प्राथमिकता है और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पनप्रयू उसको हम बक्षेंगे नहीं क्योंकि लोगों ने बार बड़ी जिम्मेदारी दी है दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए हम ये करेंगे हम ये गैर करोनी काम करेंगे आप हमारा साथी जी बहुत असान है मुझे बहुत लोगों के फोन आए बहुत पेरेंट्स के फोन आए माता पिता के फोन आए कि जे आपने बहुत अच्छा किया पंजाम में अमन और शांती रहनी चाहिए इस मामले में हम आपका साथ देंगे क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलत बुरी संगत में न पढ़ जाएं जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की स्कूल ओफ एमिनेंस की बच्चों को तरक्की और रोजगार दलवाने की बाते कर रही है तो हमारे लिए प्रात्मिक्ता किताबे हैं हमारे लिए प्रात्मिक्ता लैप टॉक और कंप्यूटर हैं हमारे लिए प्रात्विक्ता कोई गैर समाजिक हथ्यार नहीं है तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस अप्रेशन के दुरान बहुत साथ दिया पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई पत्थर जा कंकर चलने की भी घटना की रिपोर्ट नहीं आई इससे मेरा भी हौसला बढ़ा है कि लोग जो हैं वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो नफरत की राजनिती नहीं करते हैं, हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं, हम सकूलों की बात करते हैं, अस्पतालों की बात करते हैं, बिजली की बात करते हैं, इंफरस्रक्चर की बाते करते हैं और अर्विन केजरिवाल जी की गवाई में आमादी पार्टी जो है यह मैं बात कलियर कर देना चाहता हूं देशवासियों को 130 क्रोड देशवासियों को कि अर्विन केजरिवाल जी की गवाई में हमारी पार्टी 100% सेकुलर पार्टी है हम लोग किसी धर्म के नाम पर जाती के नाम पर जा नफरत के नाम पर कभी भी राजनीती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कमपनी में, बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे कि सपना भी लेना पंजाब में पंजाब की शांती को तोड़ने का यह आपकी गलफ फैमी होगी तो मैं एक और फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशवाशन दिलवाता हूं कि मेरा खून का कत्रा कत्रा मेरे दिल की एक धड़कन मेरा एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है हाजिर है पंजाब के लिए मेरे खून का कत्रा और पंजाब जो है वो नमबर वन सूबा था और नमबर वन सूबा बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो है वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सरहदों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात का हमें घर्व है तो पंजाब की शान्ती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारने की सोचेगा भी तो सक्त सक्त कारवाई होगी ये हमारा वादा है और इसी लिए आपने हमें जुम्मेदारी दिया है उस जुम्मेदारी के अधार पर ही मैं कह रहा हूं कि पंजाब के लोग बिलकुल निश्चनत रहें पंजाब सेफ हाथों में है आमादी पार्टी की सरकार जो है वो आपकी सुरक्षा का दायत उठाएगी और आपके बच्चों को पढ़ाएगी बुजर्गों को अच्छा इलाज देंगे और तरक्की के नए-नए जो है मौके पंजाब में पैदा होंगे कि अच्छा इलाज प्राटी को अच्छा इलाज देंगे